और आइए बात उत्तर प्रदेश के सियासी घमासान की करते हैं। शिवपाल यादव की एक तस्वीर पर जमकर सियासी घमासान मचा हुआ है। UP BJP के अध्यक्ष Swatantra Dev Singh ने अखिलेश, शिवपाल और मुलायम की तस्वीर शेयर करते हुए तंज कसा था और आज अखिलेश ने उसी तस्वीर को शेयर करते हुए बुजुर्गों का आशीर्वाद बताया। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। दरअसल अब इस पर विवाद भी जमकर देखने को मिला है। सबसे खास बात यह कि चाचा को रथ में बैठने के लिए सीट नहीं दी, ये बात लिखते हुए एक तरफ Swatantra Dev Singh जो कि बीजेपी के UP प्रदेश अध्यक्ष हैं और उन्होंने जिस तरह से निशाना साधा इस तस्वीर के साथ में, अब एक अलग सियासी घमासान देखने को मिल रहा है। शिवपाल यादव की तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। दरअसल इन तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे akhilesh yadav बैठे हुए नजर आ रहे हैं, Mulayam Singh यादव बैठे हुए नजर आ रहे हैं और शिवपाल यादव जो कि अखिलेश के चाचा हैं वो पीछे खड़े हुए नजर आ रहे हैं। और सबसे खास बात यह कि इसके पहले भी कई बार, पिछली बार भी देखा था जब अखिलेश और शिवपाल यादव के बीच में मतभेद, नाराजगी की बात थी, तो इसी बात को लेकर अब निशाना साधा है। आमिर हक मेरे साथी इस समय जुड़ रहे हैं। आमिर, ये तस्वीर सियासी घमासान का एक अलग विषय बन गई है। एक बार फिर से चाचा भतीजे के रिश्तों को लेकर, मनमुटाव को लेकर निशाना साध रही है बीजेपी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अच्छी तरह से जानती है कि तीसरे फेज में जिन जिन जिलों में और जिन जिन असेंबली कंस्टिट्यूएंसीज में चुनाव हैं, वो पूरा इलाका समाजवादी पार्टी के प्रभाव का इलाका है। और ऐसे में परिवार के अंदर जो अनबन रही 2016 से जो शुरू हुई और जिसकी एक तरह से परिणति अब से करीब डेढ़ महीने पहले हुई, जब शिवपाल यादव को कम से कम जसवंत नगर सीट से इटावा से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी प्रमुख की तरफ से टिकट दिया गया, उस पर जाकर हुई। लेकिन तमाम ऐसे लोग हैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जो चाचा शिवपाल की बनाई हुई थी, जिनको समाजवादी पार्टी में जगह नहीं मिली। और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कोई मौका ऐसा छोड़ना नहीं चाहती है कि चाचा और भतीजे के बीच अनबन की बातें सामने लाई जाएं या फिर उनसे जुड़े हुए लोग जो अभी भी टकराव की बात कहते हैं उनकी बात को, उनके स्वर को और जोर दिया जाए। और शायद उसी कड़ी में ये तस्वीर ट्वीट करके भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने कोशिश की है लोगों के सामने परिवार के अंदर उस टूट को सामने लाने की, जिससे आने वाले 20 तारीख को जो वोट पोलिंग होनी है उसके ऊपर असर डाला जा सके। लेकिन ये आपको मैं बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी जरूर ये इस बात को समझती है कि प्रभाव का क्षेत्र समाजवादी पार्टी के लिए है, तमाम इलाके, चाहे इटावा हो, कन्नौज हो, फिरोजाबाद हो, मैनपुरी हो, लेकिन उसके बावजूद पूरी ताकत झोंकी हुई है भारतीय जनता पार्टी के टॉप के नेताओं ने, जिसमें अमित शाह कल दूसरी रैली करके गए हैं मैनपुरी में, और आज दो रैलियां करने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चारों विधानसभा सीटों का दौरा कर चुके होंगे, वहां के लोगों से संवाद कर चुके होंगे।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल, और आमिर, ये बात बखूबी समाजवादी पार्टी के नेता भी जानते हैं कि पिछली बार यही मनमुटाव, यही नाराजगी, तकरार कितनी ज्यादा मुसीबत समाजवादी पार्टी के लिए लेकर आई थी। इस बार भले ही कोशिश की जा रही हो दिखाने की कि सब कुछ ठीक है, लेकिन बीजेपी जरूर निशाना साध रही है।